कि खबरी लगातार देखने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और पैल आइकॉन को दबाए इस खबर के प्राय जग है जैना ज्वेलर्स आबुलेंड मेरत नमस्कार मैं जिया और आप देखने हैं फर्स्ट बाइट डॉट दिए आये रुख करते हैं अब तक कि कुछ खास खबरों किया भारत बना मिजलेंड मुकाबले में एहम होगा टॉस एलिशी आदव के कहने पर पहले भी सापों को लेकर आया राहुल ने किया तुबूल मियमार में स्ट्राइक भाग कर 24 घंटों में भारते सीमा में घुचे 2000 नागरिक मिलीशिया अब गाजा पर हमास का कंट्रोल खती कल मुंबई में सेमी फाइनल टिकटों की काला वजारी में एक अरेस्ट अब खबरे विस्तार से विश्व कप क्रिकेट का पहला सेमी फाइनल भारत और निजलेंड के बीच 15 नमबर बुद्वार को मुंबई के उपान खेड़े स्टे बढ़ सकती हैं से मामले में मुख्या रूपी राहुल ने पूच्टाच में ये कुबूल किया है कि वो एलविश्य आदब को जानता है और एलविश के कहने पर पहले भी सापों को नायड़ा के स्टूडियो में लेकर आया है मेंमार के चीन राजे में स्ट्राइक और भीशर गोली बारी के बाद पिछले 24 घंटों में पड़ोसी देश के 2000 से अधिक नागरिकों ने अंतराश्टे श्रीमा के जरिये भार्टे राजे मिजोरम में प्रिविश किया है मिजोरम के ग्रह मंतरा इलिये के निफ़ार व्रतवान में में मेंमार के 31,364 नागरिक राज़े के लिए विबन हिस्शों में रह रहे हैं उनमें से अधिकान शराइत शीविरों में रहते हैं जबकि अन्य को पर्किस्थान निश्त्दारों ने हैराया है और कुछ किराय के मकानों में रहते हैं जरायल ने दावा किया कि हमास ने गाजा में कंट्रोल खो दिया है प्रक्षा मंतरी योव गेलेंट ने कहा कि हमास ने गाजा पट्टी से 16 साल बाद ये अंतरन खो दिया है आतकवादी साउथ की और भाग रहे हैं नागरी खमास के ठिकानों को लूट रहे हैं मुम्मे में भारत और निजलेंड के बीच होने वाले सेमी फाइनल मैच में पहले टिकेट की काला बाजारी हो रही है टिकेटों की काला बाजारी करने के आरोप में 30 साल के शक्स को रफतार किया गया है फिरासत में लिया गया व्यक्ती मंडाल का रहने वाला है और अपने घर से ही टिकेट बीचने का काम कर रहा था 25,000 का टिकेट 35 से 40,000 के करीब बेच रहा था अभी के लिए इतना ही आप देखते रहे हैं 1stby.b